PUBG खेल रहे हैं, खेलिए खेलिए, पर बस पाँच मिनट दीजिए। कुछ फैक्ट बताना चाहते हैं जो अलग अलग रिपोर्ट्स और अलग अलग साइट से कलेक्ट किए गए हैं। आज PUBG का क्रेज पूरी दुनिया पर इतना छाया हुआ है कि इस गेम के पीछे हर उम्र के लोग पागल हो चुके हैं। सी बी एस ई और यू पी बोर्ड की परीक्षाएं नज़दीक हैं, लेकिन कई स्टूडेंट्स परीक्षा की तैयारी करने की जगह ऑनलाइन गेम खेलने में लगे हुए हैं। ये गेमिंग की लत होती ही ऐसी है, एक बार गेम में मन लग जाता है तो कहीं और मन लगता ही नहीं। ये गेम ना कि सिर्फ स्टूडेंट्स की पढ़ाई पर असर डाल रहा है, बल्कि उनकी लाइफ स्टाइल्स और उनके स्वास्थ्य को भी इफेक्ट कर रहा है। कई न्यूज़ साइट्स के अकॉर्डिंग ये गेम लोगों के लिए सुसाइड, हिंसा, तलाक और मानसिक बीमारी का कारण बन चुका है। पिछले साल ही विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने गेम खेलने की लत को मानसिक रोग की श्रेणी में शामिल किया है, जिसे गेमिंग डिसऑर्डर का नाम दिया गया है। इसी गेम से पीड़ित एक पंद्रह साल का लड़का ट्रीटमेंट करा रहा है अपना एक मनोविशेषज्ञ के पास। कुछ ज़्यादा हुआ नहीं था लड़के को, बस एडिक्टेड हो गया था PUBG का। PUBG की उसे ऐसी लत लगी थी कि स्कूल से आता PUBG शुरू, यूनिफॉर्म चेंज करना तक भूल जाता था। उसकी माँ को काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती थी उसे खाना खिलाने के लिए। मतलब लड़का इतना खो गया था कि उसे पता ही नहीं चल रहा था कि वह एडिक्टेड हो गया है। रात को जब सब सोने चले जाते तो ये लड़का सुबह चार बजे तक अपने दोस्तों के साथ जंप पर जंप लगाया करता अपनी PUBG की दुनिया में। नतीजा ये हुआ कि स्कूल के लिए लेट होने लगा और स्कूल मिस भी करने लगा। बुरा मत मानिएगा दोस्तों, पर आप जिस जिस को PUBG का एडिक्शन होगा तो आप अब तक या तो video छोड़कर जा चुके होंगे या छोड़कर जाने वाले होंगे। लेकिन रुकिए, अगर आपने यहाँ तक video देख लिया है तो आगे भी देख लीजिए, हो सकता है कि आप इस एडिक्शन से आज़ाद हो जाएं। क्या आपको नहीं लगता कि आजकल आप गेम को प्रायोरिटी ज़्यादा देने लगे हैं बजाय दुनियादारी के? क्या आपको नहीं लगता कि आपके ज़रूरत से ज़्यादा फ्रेंड्स PUBG और सोशल मीडिया पर हैं जितने कि रियल लाइफ में भी नहीं हैं? अगर ऐसा है तो रिवर्स कीजिए अपनी थिंकिंग थोड़ी सी। जब जब आप PUBG लंबे समय के लिए खेलते हैं तो आपको हल्का दर्द गर्दन और कंधे में होता है कि नहीं? ऐसा लगता है कि नहीं कि नेक मसल्स स्टिफ हो रही हैं, थोड़ा कड़ापन सा महसूस होता है कि नहीं? ज़्यादा देर तक मोबाइल पकड़कर गेम खेलते हुए आपको तकलीफ होती है कि नहीं? अगर लेट कर खेलते होंगे तो ये तकलीफ और भी ज़्यादा होती होगी। आंखों में स्ट्रेन पड़ता है कि नहीं? जैसे ही गेम ओवर होता है या गेम ख़त्म होता है तो आंखों में थोड़ा सा दर्द महसूस होता है कि नहीं? आपको बता दूं, जब भी आप आंखें गड़ाकर घास में छुपे ओपोनेंट्स को खोजने में लगे होते हैं और आखिर में चिकन डिनर जीतते हैं तो आपको आंखों में थकावट महसूस होती है, साथ ही आपको शरीर को भी थकावट महसूस होती है जो लंबे समय तक बनी रहती है। ये थकावट और आपके मस्तिष्क और आंखों के सिस्टम में पड़ने वाला दबाव बता रहा है कि ये गेम कितना नुकसान पहुंचा रहा है आपके दिमाग और आपके शरीर को। और उस पर आप लगातार एडिक्ट की तरह दिन में छः घंटे गेम को दे देते हैं तो निश्चित ही छः महीने में आपको चश्मा लग ही जाएगा। और अगर आपको चश्मा लग चुका है तो आपका नंबर ज़रूर बढ़ जाएगा। और आप खुद से महसूस कीजिए, आपको खुद PUBG खेलने का तनाव ज़रूर महसूस हुआ होगा।
क्या आप ये चिकन डिनर, ये वर्चुअल अचीवमेंट अपनी आंखें और मस्तिष्क को ख़राब करके अचीव करना चाहेंगे? सब बोल रहे होंगे कि नहीं, पर आप सब ये कर रहे हैं ऐसा। यंग एज में नेक पेन्स के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं जब से ये स्मार्टफोन नाम की बीमारी हम सबके हाथ में आई है। अब आप कहेंगे इस फ़ोन से ही तुम आपकी वीडियो देख रहे हैं। वीडियो देखना एक अलग बात है, पर यह गेम खेलना और लगातार खेलते रहना, इससे आपको ज़्यादा नुकसान होता है। इंसोमानिया, इस छोटी सी उम्र में ज़िंदगी जब इतने तनाव नहीं देती है तब इंसोमानिया, अनिद्रा जैसी बीमारी हो रही है। ऐसे में इन बच्चों की आँखों और रीढ़ की हड्डी में बीमारी और बाल सफ़ेद नहीं हो जाएंगे? आप ही सोचिए, हर वक्त रेस्टलेस, हर वक्त कुछ ऐसा फील होता है जैसे बी पी बढ़ गया हो। ये गेम हमारे मज़े के लिए है, इसलिए हम इसे कंज्यूम कर रहे हैं या ये गेम हमें कंज्यूम कर रहा है। ये सोचकर देखिए ज़रा, ये रेस्टलेस, ये अजीब सी रंग रंगी शरीर में रहती है। गेम खेलते समय ये PUBG के बाद भी हमारे शरीर में बनी रहती है। दोस्तों, ये सिर्फ एक खेल है और हमारे इंटरटेनमेंट के लिए बनाया गया है, लेकिन आप इतनी छोटी स्क्रीन पर लंबे समय तक आंखें गड़ाकर गर्दन नहीं तोड़ सकते। समय बांधिए, सिर्फ कुछ दोस्तों के साथ जंप करना शुरू कीजिए PUBG की दुनिया में। दिन में सिर्फ एक घंटा व्यतीत कीजिए, इससे ज़्यादा नहीं। ये गेम जो आपको आर्टिफिशियल ग्रेटिफिकेशन देता है, जो आपको अंदर से माचो या कुछ उखाड़ लेने वाली फीलिंग देता है, जब आप सौ लोगों में अकेले सर्वाइवर बनते हैं, ये नकली है, ये फेक अचीवमेंट है। इस फेक अचीवमेंट के लिए अपने शरीर को नुकसान मत पहुंचाइए। अपनी सोशल लाइफ और अपनी सोशल जिम्मेदारियों को इस गेम की वजह से नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो इस पंद्रह साल के PUBG addiction जैसी कहानी हो जाएगी आपकी। दोस्तों, मेरे हिसाब से अपनी ज़िंदगी में रियल कुछ गोल बनाइए और उन्हें अचीव कीजिए। उन्हें अचीव करने के बाद जो आपको खुशी मिलेगी वो रियल होगी, और फिर रियल में उसके लिए चिकन डिनर कीजिए या फिर अपने हिसाब से इस रियल अचीवमेंट को सेलिब्रेट कीजिए। Thank you.